कि अधिया में हैं उसको लेके हम सब लोग सभी पार्टियां और सब लोग चाते हैं कि ये हिंसा रुखनी चाहिए हिंसा से किसी कभी बला ना रहा है अधिया माइक नीचे ये कौन है भाई वो सब लोग किसी ना किसी घर के लोग थे और हमारे अपने दिल्ली के लोग थे तो जितने हिंसा बढ़ेगी उसका किसी को भी फाइदा नहीं है अभी घ्रह मंत्री जी ने सभी पार्टियों की और ऑफिसर्ज की कंसर्ण ऑफिसर्ज की कुलिस की मीटिश भाई थी जिसमें एल जी साल भी मौझूब थे बीजेपी के भी रिप्रेजेंटेटिवस थे आम आरभी बाटी के थे दिल्ली के मुक्यमंत्री के रूप में मैं पुलिस कमिशनर थे और बहुत सकारात्मक मीटिंग रही जिसमें पार्टी पॉलिटिक से उपर उठके सब ने यह तै किया कि यह हमारी अपनी सब की दिल्ली का मामला है और सभी पार्टियां मिलके और सभी पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिवस मिलके दिल्ली में वापस शांती बहाल करने के लिए जो भी संभव प्रयास है हम सब संभव प्रयास करेंगे सभी अथारिटीज ने और क्रेम अन्पी जी ने अश्वासन किया है तो जितनी भी पुलिस की कोई कमी नी होने देंगे जो भी जूरुत पड़ेगे हम सब लोग मिलके परेंगे अगर उसकी जुरूरत पड़ेगे तो मुझे उमीदे की पर अभी शायद जो पुलीस एक्शन ले रही है पुलीस के एक हैड कॉंस्टेबल की मौत हुई है और कई पुलीस वाले सीरेसली गायल है मैक्स हॉस्पिटल के अंदर नौ पुलीस वाले गायल है जी टीवी हॉस् कर रहे हैं ऐसा लग रहा था मैं भी नीचे सब के साथ फिछले दो तिन दिन से टच में हूँ ऐसा लग रहा था कि पुलीस वाले लिए प्रयास करेंगे और सब लोग इसके उफर पार्टी पॉलिटिक से उचे सब लोग अपने दिल्ली में शाथी बाहाल करने के लिए प् झाल पुली